आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, यहाँ हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ है, which of the following will produced only one product on reduction with lithium aluminium hydride. So यहाँ हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चार एस्टर कंपाउंड की फॉर्म में। हमें वो एस्टर कंपाउंड बताना है जो after reduction with lithium aluminium hydride सिर्फ एक ही प्रोडक्ट जनरेट करे। अब अगर हम यहाँ फर्स्ट ऑप्शन कंसिडर करें तो यहाँ हमारे पास इथाइल एसीटेट कंपाउंड दिया हुआ है। इसका structure C S three carbon double bond oxygen oxygen with C two H five. तो ये हमारा इथाइल एसीटेट कंपाउंड का स्ट्रक्चर हो गया। अब इसकी हमें यहाँ पे रिडक्शन रिएक्शन कंसिडर करनी है लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड रिएजेंट के साथ। अब लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड हमारा एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है, मतलब ये सामने वाले का रिडक्शन और खुद का ऑक्सीडेशन करता है। और हमारे गिवन कंपाउंड के अंदर यहाँ पे एक एस्टर फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, तो जब ये ester functional group containing compound के साथ रिडक्शन रिएक्शन करता है तो ये एस्टर को अल्कोहल के अंदर रिड्यूस कर देता है। और रिडक्शन के टाइम पे हमारा ये जो पार्ट होता है वो एक अल्कोहल बनाएगा और हमारा ये जो पार्ट होता है वो एक अल्कोहल बनाएगा। अब लेफ्ट में हमारे पास यहाँ पे दो कार्बन एटम की चेन है और राइट में भी दो कार्बन एटम की चेन है। इसका मतलब यहाँ हमारे पास two equivalent of ethanol compound यहाँ पे जनरेट हो जाता है। अब इस केमिकल रिएक्शन में सिर्फ एक ही प्रोडक्ट जनरेट हो रहा है, two equivalent of ethanol compound. और क्वेश्चन में भी हमें यही पूछ रहा था कि कौन सा एक ही प्रोडक्ट जनरेट करेगा जब उसकी रिडक्शन होगी लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड के साथ। अब यहाँ पे सिर्फ एक ही प्रोडक्ट जनरेट हो रहा है, इस वजह से ये ऑप्शन करेक्ट है। सिमिलरली नेक्स्ट ऑप्शन कंसिडर करें तो यहाँ हमारे पास प्रोपाइल एसीटेट कंपाउंड दिया हुआ है। इसका स्ट्रक्चर कंसिडर करें तो C S three carbon double bond oxygen with C H two C H two C S three. So ये हमारा प्रोपाइल एसीटेट कंपाउंड हो गया। अब इसकी हम यहाँ पे रिएक्शन कंसिडर करते हैं with lithium aluminium hydride followed by hydrolysis. तो इस कंपाउंड के अंदर भी हमारे पास यहाँ पे एस्टर फंक्शन ग्रुप प्रेजेंट है, तो ये एस्टर फंक्शन ग्रुप यहाँ पे अल्कोहल के अंदर रिड्यूस हो जाएगा। बट इस केस के अंदर यहाँ पे हमारे पास दो कार्बन एटम की चेन है और यहाँ पे हमारे पास तीन कार्बन एटम की चेन है। तो मतलब एक तो हमारे पास यहाँ पे प्रोडक्ट जनरेट होगा इथेनॉल, एक हमारा यहाँ पे प्रोडक्ट जनरेट होगा प्रोपेनॉल, जिन दोनों के हमारे स्ट्रक्चर ये हो जाते हैं। अब क्योंकि यहाँ पे दो प्रोडक्ट जनरेट हो रहे हैं, इस वजह से ये ऑप्शन हमारा यहाँ गलत हो जाता है। सिमिलरली नेक्स्ट ऑप्शन कंसिडर करें तो यहाँ हमारे पास इथाइल प्रोपेनॉइड कंपाउंड दिया हुआ है, इसका भी स्ट्रक्चर कंसिडर कर लें तो C S three C H two carbon double bond oxygen oxygen with C H two C H three.
इसकी भी हमें यहाँ पे रिडक्शन करवानी है लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड रिएजेंट के साथ फॉलोड बाय H plus. तो इसके अंदर भी हमारे पास यहाँ पे एस्टर फंक्शन को प्रेजेंट है, तो इसका भी यहाँ पे अल्कोहल के अंदर रिडक्शन हो जाएगा। और इस केस के अंदर भी लेफ्ट में हमारे पास तीन कार्बन एटम की चेन है, राइट में हमारे पास दो कार्बन एटम की चेन है, तो मतलब यहाँ पे भी हमारे पास दो प्रोडक्ट जनरेट होंगे। एक हमारा यहाँ पे इथेनॉल कंपाउंड होगा, एक हमारा यहाँ पे प्रोपेनॉल कंपाउंड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। अब क्योंकि यहाँ पे भी दो प्रोडक्ट जनरेट हो रहे हैं, इस वजह से ये भी ऑप्शन हमारा यहाँ गलत है। सिमिलरली नेक्स्ट ऑप्शन कंसिडर करें तो यहाँ हमारे पास मिथाइल प्रोपेनॉइड कंपाउंड दिया हुआ है, इसका स्ट्रक्चर कंसिडर करें तो ये हमारा C S three C H two carbon double bond oxygen with C S three, so ये हमारा मिथाइल प्रोपेनॉइड कंपाउंड हो गया। अब इसकी भी यहाँ रिडक्शन रिएक्शन कंसिडर करें with lithium aluminium hydride followed by H plus ion, तो इस कंपाउंड के अंदर भी हमारे पास यहाँ पे एस्टर फंक्शन को प्रेजेंट है, मतलब इसका भी यहाँ पे रिडक्शन हो जाएगा। अब इस केस के अंदर लेफ्ट में हमारे पास तीन कार्बन एटम की चेन है और राइट में सिर्फ एक ही कार्बन एटम की चेन है, तो इसका मतलब यहाँ पे भी हमारे पास दो प्रोडक्ट जनरेट होंगे। एक हमारा यहाँ पे प्रोडक्ट जनरेट होगा प्रोपेनॉल कंपाउंड, एक हमारा यहाँ पे मीथेनॉल कंपाउंड। अब इस केमिकल रिएक्शन में भी दो प्रोडक्ट जनरेट हो रहे हैं, इस वजह से ये भी ऑप्शन हमारा यहाँ पे गलत हो जाता है। सो चार ऑप्शन कंसिडर करने के बाद जिस कंपाउंड की जब हम रिडक्शन करवाएंगे लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड के साथ और वो सिर्फ एक ही प्रोडक्ट जनरेट करे, वो option number one ethyl acetate compound है। So option one is correct for this question. Thank you, hope you like it.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।